हाई गईज और वेलकम बाक टो दी चैनल दीपच्यादव एजुकेशन वेलकम दी डेली करेंट अफियर्स ओफ नवेंबर 2023 तो गाईस आज है तारिक 6 नवंबर 2023 और है मंडे आज की तारिक से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करेंट अफियर्स बनेंगे उन सभी करेंट अफियर्स को हम यहाँ पर डीटेल से डिसकस करेंगे यह वीडियो यूपीस से और स्टेट पीस से के पॉइंट एविस से का करना दोस्तों कल वीडियो नहीं आया था आपको पता हुगा क्योंकि सेंडे में जो हमारा मॉर्णी का फाइव एम वाला वीडियो होता है वो हम पब्लिश नहीं करते हैं केवल दा हिंदू वाला वीडियो आपका रैगुलर बेसिस पर चलता है ठीक है इस लेक्चर में हम करते हैं लेकिन इसके साथ साथ जो हमारे बाकी सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेस हैं चाहे वो पी आई भी हो डाउन टू अर्थ हो लाइवमेंट हो सभी के न्यूज आर्टिकल्स को प्रॉपर बैग्राउंड इंफर्मेशन के साथ में कवर करते हैं इस लेक्चर का एंड ब सॉल्व कर पा रहा हूं बाकि आपको इस लेक्चर का पीडियाफ चाहिए तो इसके लिए टेलिग्राम पर जाना वहाँ पर जाके सर्च बॉक्स में लिखना दीपक च्यादा वेजुकेशन यूपी एससी आपको ये टेलिग्राम चनल मिलेगा यहां से आप डेली बिसस प में परस्नली जुड़ सकते हो नाउ स्टार्ट करते हैं आज के से सेशन को आज काफी सारे आर्टिकल्स हैं जहां पर बेसिक डेटा प्रलिम्स और मेंस दोनों के लिए रिलिवेंट होने वाला है सबसे पहले आर्टिकल में बात करेंगे यूनेसको के क्रियेटिव सिटीज नेटवक के बारे में क्या है ये नेटवक वो तो समझेंगे लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि आखिरकार खबर क्या है क्यों हम ये आर्टिकल्स कर रहें आज तो हाली में किरिला का कोजी कोडे और मध्यापरदेश के अंदर जो ग्वालियर है ये जो दोनों जगह है य दोस्तों इन दोनों राज्य की इन दोनों ही शहरों को युनेसको के इस क्रियेटिव सिटीज लिस्ट के अंदर में एड कर दिया गया है कारण किया था इन दोनों शहरों को इस लिस्ट में एड करने का कारण है क्योंकि इन दोनों शहरों का एक बहुत बड़ा यह अब यूपी से की बात करें तो माप नपे हैम से डिरेकलि पूंचा जा सकता है युनएसको के क्रिएटिफ सिंट्टिंवर के बारे में कि आखरकार यह नैट्वर किया जाता है कि फिर्सके इस इंट लेन धाँ तब जो अगया जाता था हमारे पुरे दुनिया भर में वो आज यहाँ पर इस पुरे network को बनाते हैं इसका main objective क्या है इसका main objective हमको देखने को मिलता है जो हमारी creating और culture industries होती हैं दोस्तो इसको यहाँ पर और ज़धा develop करना local level पर international level पर इसको एक बहुत ज़ादा उचे मुकाम पर लेकर चलना तो दोस्तों यहाँ पर जो यूनासको है यह इस लिस्ट के अंदर में अलग-अलग शहरों को अलग-अलग साथ फील्ड के माध्यम से इस लिस्ट में एड़ करता है वो साथ फील्ड कौन कौन सी है क्राफ्ट की फील्ड हो गई यानि कोई शहर में क्राफ्ट बहुत पॉपलर है वहाँ का फूल कार्ट बहुत पॉपलर है मीडिया आर्ट्स, फिल्म डिजाइन, गैस्ट्रोनॉमी, लिटरेचर या म्यूजिक जैसे फ़र एक्जामपल अभी कोजी कोड़े और गवालियर को यहाँ पे लिटरेचर और म्यूजिक की वज़ा से एड़ किया गया है लिस्ट में तो ये कुछ और चीजे, कुछ और फील्ड भी चेक की जा सकते हैं जिसके बेसिस पर कई सरे शहरों को इस लिस्ट में एड़ किया जाता है ठीक है, बात क्लिर हो गई हर साल दोस्तों युनेसको यहाँ पे इस प्रकार की एप्लिकेशन अलगलग शहरों से लेता है पूरे दुनिया भर में, ऐसा नहीं के वले इंडिया, पूरे दुनिया भर के अलगलग शहरों से यह एप्लिकेशन लेता है अपने इस project को complete करने के लिए शेहरों को लिस्ट में add करने के लिए तो इंडिया की जो applications दाती है इंडिया के शेहरों की जो applications दाती है ये directly ministry of culture के मादम से transfer होती है ठीक है अब कोजी कोडे और गवालियर ये दोनों important शेहर भारत के बन चुके हैं जो कि आज के समय पर UNESCO Creative Cities Network का एक हिस्सा बन चुके हैं अब दोस्तों यहाँ पर कोजी कोडे अगर हम देखें तो यहाँ पर केरला literature festival होता है अलग-लग books festivals यहाँ पर हमको देखने को मिलते हैं जब बात करते हैं गवालियर की तो यहाँ पर musical बहुत बड़ी diversity देखने को मिलती है music को लेकर classical हिंदुस्तानी music, folk music, devotional music तो इन चीजों की वज़ा से यहाँ पर इनको list में add किया गया क्या question यह है क्या यह दोनों पहले शहर हैं या इससे पहले कुछ और शहरों को भी इस list में add किया गया है जी इससे पहले चार और शहरों को इस list में add किया गया है जैसे स्रीनगर और जैपूर सरी, चार नहीं और जादे ही है यहाँ आप आप देख पाओगे conspiracy और फोल कार्ड के मामले में Σ्रीनगर और जैपूर को आड किया गया है film की category में मुवमई को आड किया गया है और music category में चेननाई और वरांशी को भी अड किया वा है और gastronomy की category में हैदराबाद को आड किया गया है यह already Indian cities है जो कि इस network में added है इसमें दो और एड कर लो गौलियर और साथी साथ में कोजी कोडे बात क्लियर हो कि चलिए आ गया आते हैं नेक्स आर्टिकल पर है अगले आर्टिकल में दोस्तों इन्फ्यूज मिशन के बारें बात की जा रही है क्या है यह इन्फ्यूज मिशन आओ थोड़ा जानेंगे जी एस पेपर नमबर थ्री साइन्स एंड टेक्नलोजी के पॉइंट डेवी से काफी इंपॉर्टेंट टॉपेक है तो हाल ही में जो नासा है दाट इस नैशनल एरोनोटेक्स और स्पेस अड्मिस्ट्रेशन इन्होंने एक साउंडिंग रॉकेट लॉंच किया है अपने इन इसको इन्फ्यूज मिशन को लॉंच किया था मैक्सिको से और इसको लॉंच इसलिए क्या गया है ताकि एक सूपर नोवा रेमिनेंट दोस्तों सूपर नोवा क्या होता है जब एक बड़ा सा स्टार जो है एक्स्प्लोड होता है पूरी एनर्जी के साथ में समझ गया ना इसको पड़ा रखा है सूपर नोवा इस आ मैसेव एक्स्प्लोजन ऑफ डाइंग स्टार एक स्टार जो कि यहां पर सितारा पूरी तरह से खतम हो रहा है खतम होते होते एक बहुत बड़ा सा एक्स्प्लोजन होता है बहुत हाई एनर्जी उसमें से रिलीज होती है फिर उ जो इन्फ्यूजन है इसका मेन मकसद क्या होगा कि जो भी हमारा यह सूपर नोवा था जो यह स्टार बिस्पोर्ट हुआ था एक्स्प्लोड हुआ था बहुत तेजी से जिसको हम सूपर नोवा बोलता है उसके बाद यहां पर यह छितरा गया था उसकी स्टड़ी करने के यहां पर जो मिशन यहां है यह बहुत सरी information को collect करेगा ऐसा बोला जा रहा है लग्बख 240 km की उचाई से यह information को collect करने वाला है और भी बहुत सरा data यहां पर collect करेगा photos collect करेगा साथी साथ में जो cygnus loop है इसको study तो करेगा, study करने के साथ साथ जो हमारे stars होते हैं, जो हमारे सितारे होते हैं, उनका life cycle कैसे होता है, कैसे सितारा जन्म लेता है, फिर बड़ा होता है, फिर explode होकर खतम हो जाता है, तो उसकी life cycle को understand करने के लिए भी यहाँ पर ही जो infused mission है, यह हमारी help करने वाला है, ठीक की सूरे से भी 20 गुना जादा बड़ा था, तो आप imagine करो, सूरे कितना बड़ा, उसका size कितना जादा बड़ा, कितना वज़न उसमें, तो 20 times the size of our sun, यह यहाँ पर इसका size हुआ करता था, तो लगबग 20,000 साल पहले यह जो सितारा है, यह collapse कर गया, यह explode हो गया, खतम हो गया अपने ही gravity के अंदर, और जब सितारा explode करता है, तो उसमें से बहुत जादा खतरनाक energy निकलती है, बहुत जाद energy निकलती है, फिर वो यहाँ पर besport हो जाता है, पूरी तरह से, और एक बार जब सितारे में explosion हो जाता है, या तो वो neutron star बन जाता है, या black hole बन जाता है, या completely destroy ह हो जाता है, खतम हो जाता है, छोटे-छोटे टुकडे छितर जाते हैं, उसे star के, क्या है sickness loop, आई होप आपको ये बात अच्छे से clear हो चुकी है, तो आप से पूछाता है, infuse mission का main purpose क्या है, तो आप ये भी बता सकते हो, सितारों की life cycle को understand करना, वैसे याँ पर sickness loop को study करना है sickness loop क्या है, वो भी आपको बता दिया गया, चलिए आगे आते हैं अगले article पर, gs paper number 3, environment के point of view से important है, एक मचली चर्चा में एक नई प्रजाती भारत में पाई गई है मचली की, जिसका नाम है अवाउस मोतला, ठीके तो अवाउस मोतला क्या है, आपको ताइमस आफ इंडिय महानदी जो river है, ओडिशा के अंदर में, महानदी रिवर में एक खाई जाने वाली fresh water मचली मिली है, और इस मचली की ये नई प्रजाती है, ऐसी प्रजाती पहले नई नई देखने को मिली, तो यहाँ पर ही जो दोस्तो प्रजाती है, इसका नाम यहाँ पर दिया गया है, आवाउस मोतला, ठीक है, तो यह प्रजाती भी चर्चा में आ चुकी है, तो आवाउस मोतला एक प्रकार की fish है, जिसका color भी आपको yellow color का नजर आएगा भी आपको दिखाया था, है ना, इसको महानदी नदी से connect किया गया है, sorry, collect किया गया है, महानदी जो river है, वहाँ पर य पाई गई है, यह discovery चल लए थी एक वैसे, एक project के ओपर research चल रही थी, जो कि Department of Science ने टेक्नलोजी का project था, लेकिन वो research के दोरानी यह मचली मिल गई एक्दम से, यह जो species है, यह बिलॉंग करती है, आवाउस family को, ठीक है, तो नाम ध्यानक ना आप से पूछा सकता है कि हाली में यह अवाउस मोतला एक चीज न्यूज में थी, क्या थी यह, तो ध्यानक ने यह मचली की प्रजाती है, बात के लिए रो गई, आप दोस्तों महानदी रिवर के बारे में थोड़ी basic चीज़े जान लेते हैं, कभी-कभी rivers को लेकर प्रिलिम्स में question बन जाता है, क्योंकि इसी नदी में यह मचली पाई गई है, तो यह जो महानदी रिवर है, यह east flowing peninsular river है भारत की, मतलब क्या है, यह भारत का जो समुदर के साथ में touch हुआवा हिस्सा है, दोस्तों यह peninsular इंडिया कहलाता है, ठीक है, इस peninsular region में आपको ओडिशा नजर आता है, अब यही पर ओडिशा आपको नजर आएगा, यही पर आपको महानदी रिवर देख रही होगी, यह है महानदी रिवर, 36 गड़ से बहती है, और स्टार्ट होते वे, 36 गड़ से निकलते वे, ओडिशा में आ गई, और ओडिशा से आते वे, सीधा यहाँ पर गुजर कर Bay of Bengal में गर जाती ह तो इसी महानदी रिवर के अंदर में, कह सकतो हो, यह मचली पाई गई, तो दोस्तों, यहाँ पर यह इस्ट फ्लोइंग रिवर है, क्योंकि यहाँ पर यह हमारा इस्ट वाला डारेक्शन हो गया, तो यह नदी बैकर सीधा इस्ट में जा रही है, बैफ भैंकोल में गर रह जाते हैं, ठीक है, वहाँ से गुजड़ते वए कह सकते हो, यह बैफ बैंकोल के अंदर में गर जाती है, महानदी की ट्राइबिटरीज कितनी है, इसकी साहिक नदिया कौन कौन से, तो साहिक नदियों में दोस्तों कई सरी नदिया है, जैसे सियोनात नदियों रिवर, यह तेलें रिवर, ध्यान अकना, क्योंकि कई बार ट्राइबिटरीज को लेकर क्वेशन बन जाता है, यूप्यसी में 2016 में ब्रह्मपुत्रा नदियकी ट्राइबिटरीज के बारे में सवाल आपसे पूछ लिया था, नहों आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर, अगला आर्टिक के बारे में कुछ important key facts के बारे में, प्रोपेन आज के समय पर काफी चर्चा में है, दोस्तो आज का जो थमनेल है वो यही वाले आर्टिकल के उपर based है, एक नई चीज की discovery हुई है, जो कि भारत के लिए कह सकते हो एक बहुत बड़े संकट का समधान बन सकती है, तो हाली में यहाँ पर कह सकते हो, एक state-run gail India, अचा सौरी, यह वो नहीं है, यह थमनिल वाला आर्टिकल नहीं है, मैं इसको white hydrogen समझ रहा हूँ, थमनिल वाला आर्टिकल नहीं है, दोस्तों इसको clear कर ले ना, यहाँ पर हम सीधा propon के बारे मात कर रहे हैं, प्रोपेन के बारे में इसलि अपने एक्जाम के लिए पढ़के जाना है, तो प्रोपेन चर्चा में है, और यह आर्टिकल कई सारे न्यूस पेपर्स के अंदर में cover किया है, तो इस वज़ा से आपने प्रोपेन के बारे में basic जानकारी होनी चाहिए, सबसे पहले चीज़ प्रोपेन colorless और easily liquefied gaseous hydrocarbons हैं, gases hydrocarbon इसमें carbon और hydrogen के atoms का पूरा bond नजर आता है, तो यह आप देख पाओगे carbon और hydrogen का ही यहाँ पर bond होता है इस प्रोपेन के अंदर में, ठीक है, यहाँ पर na gases के अंदर में जा आप देखोगे तो एक paraffin series आती है, तो paraffin series में यह तीसरा member है propane, पहला है methane, दूसरा है ethane और तीसरा है propane, propane का जो chemical formula है, वो क्या है, C3 Hades का chemical formula है, बाकिस के source की बात करेंगे, तो दोस्तों जैसे natural gas की processing करते हैं न हम, यह हमारा petroleum refining होती है, petrol को refine करते हैं, तो जब refining कर रहते हैं, तो उसमें से जो by product निकल कर आता है, वो propane कलाता है, तो उसमें से by product के तोर पर भी हम भी propane मिल जाता है, यह crude oil जब extract कर रहे होते हैं, crude oil कच्छे तिल को निकाल रहे होते हैं, तो उस दौरान भी यहाँ पर कह सकते हैं, उसके distillation के दौरान भी जो gas produce होती है, वो यहाँ पर propane कलाती है, और आज के समय पर दोस्तों commercially यह available है, है ना, commercially हम इस propane का use कर, रेल पी यहाँ पर कह सकते हो कि powering, farming के लिए, farming sector को यह power देता है, हमारे, especially खेती में, यहाँ पर थोड़ी सी और जदा extra help कर सकता है, industrial equipment के लिए, हर जगा पर यहाँ पर इसके फाइदे भी हैं, एवन यहाँ पर जो यह propane वाली industry है, ठीके, यह बहुत popular हो जो कि यह इतनी popular कि जो हमा यह article हमारा thumbnail वाला है, white hydrogen, चर्चा में, आपने green hydrogen, blue hydrogen, black hydrogen, pink hydrogen, वगरा वगरा सुना होगा, सब पड़ा रखा है, white hydrogen कुछ नया है, नई चीज चर्चा में है, इसके बारे में basic जानकारी दोस्तों आप सभी को होनी चाहिए, important है, very very important mark कर लेना इसको, जितना mark कर लेना, तो हाल हमारे scientist हैं, वो ना fossil fuel ढूण रहेते हैं, फ्रांस के अंदर, fossil fuel ढूणते हैं ढूणते हैं उनको एक बहुत बड़ा भंडार मिल गया white hydrogen का, यहीं पर काम हो गया, अब white hydrogen की जानकरी दुनिया के सामने आ गई है, white hydrogen जिसको हम लोग natural gold या geologic hydrogen भी बोलते हैं, यह naturally produce होती है, ज ठीक है, उसके बाद में दोस्तों जो white hydrogen होता है, इसके कई सरे advantages हैं, यह एक प्रकार का ऐसा hydrogen है, जिससे कोई भी pollution नहीं होता, जब इसको as a fuel यूज करोगे, है ना as a energy का source यूज करोगे, तो इससे कोई भी प्रदूशर नहीं होगा, प्लस सस्ता भी है, efficient भी है, नहीं तो आपको normal hydrogen में electrolysis करवना पढ़ेगा, आपका expensive पढ़ जाएगा, प्लस white hydrogen abundant है, बहरपूर मात्रा में है दोस्तों, यह renewable energy है, renewable source है, कैसा source इससे कोई pollution नहीं होता, उतना ही नहीं दोस्तों, दुनिया भर में कई सारी countries में white hydrogen present है, सबसे बड़ी बात, US में है, Eastern Europe में है, Russia, Australia, France, क एक अंदाजा बताया जा रहा है, कि दुनिया भर में लगबा कम से कम, tens of billions of tons के आसपास white hydrogen present हो सकता है, इतना hydrogen present हो सकता है, अब बात करते है, types of hydrogen की, कई सेरे प्रकारे, एक होता है, grey hydrogen, grey hydrogen, वो hydrogen होता है, जहां पर pollution पैदा होता है, कोईला जला कर, हम यहां पर इस hydrogen का उत्प से, तो blue hydrogen कर लाता है, green hydrogen में कोई भी producer नहीं होता, यहां पर सीधा हमें पानी के अंदर में electrolysis करके, पानी को hydrogen से, सरी, oxygen को hydrogen से अलग करना, क्योंकि आपको पता है, पानी जो है, oxygen और hydrogen से मिलकर बनावाए, तो पानी में electrolysis करके, oxygen और hydrogen को separate करना है, वो हम electricity से कर सकते हैं, और electricity म हम लोग यहां पर renewable energy का यूज करते हैं, यानि solar energy, wind energy, इनका यूज करते हैं, तो इसमें कहीं पर भी pollution नहीं होता, वो हमारी green hydrogen के लाती है, पढ़ना इसके बार में तो आप यहां पर पर सकते हो, grey, blue, green, purple, torques, brown, black, सारी hydrogen के बारे में जो detailing से हो यहां पर mention कर दी गहीं है, चल ही मैं दोस्तों यहां पर food safety and standards authority of India, that is FSAI, तो इनोंने यहां पर state food safety को index को publish क्या, very very important, पहली line में ही काम खतम, पहली line बहुत important exam के लिए यहां से directly question बन सकता है, कि भाई या state food safety index कौन लेकर आता है, simple सी answer है कि भाई इस index को release करती है FSAI नाम की body, इस index को start क्या यहां था लाना 2018-19 में ताकि यहां पर एक competitive environment create किया जा सके, एक अच्छी food safety के उपर focus किया जा सके, हमारे देश में साफ सुतरा खाना, सुरक्षित खाने के उपर एक special focus किया सके, यह जो index है, यह index हमारी help करेगा, ताकि हम अपने नागरिकों को, अपने citizens को, एक safe nutritious food provide करवा सके है, यह जो index ह यह हर एक राज्य unit territory के performance के उपर based होता है, कि किस तरीके से वहाँ पर खाना दिया जा रहा है, safe है या नहीं है, उसके basis पर यहाँ पर इस index को त्यार किया जाता है, और कैसे देखा जाता है, तो इन सभी राज्यों में 5 special parameters के उपर focus किया जाता है, उन 5 parameters को देखकर इस index को ready क किया जाता है, वो 5 parameter में सबसे पहला है human resource and institutional data, दूसरा है यहाँ पर compliance, तीसरा food testing infrastructure कैसा है, उस state के अंदर में, तीसरा food testing and infrastructure, surveillance कैसा है, फिर training and capacity building कैसा है, and consumer empowerment, जो लोग हैं, जो में नागरिक हैं, में कैसकतो ग्रहा किया, वो कितने सशक्त हैं, ठीक है, तो consumer empowerment भी यहाँ पर कर दिया गया, improvement in FSI rank करके यहाँ पर कुछ add कर दिया गया था, इसके अंदर में, समझ गए, अब दोस्तो इस report के main मकसद का, इस report का main मकसद भी खान पान के अंदर में, दुनिया भर में, हमारे पूरे especially देश भर में सुधार करना, उसके लिए यहाँ पर जो report है, वो ही, यह जारी की जाती है, वही कौन से state के अंदर में, जो खाने पीने की जो testing होती है, उसका proper infrastructure है, या नहीं है, अगर कहीं पर बढ़िया है, तो उसको अच्छा score दिया जाएगा, कहीं पर नहीं है, तो उसको बेकार score दिया जाएगा, जैसा भी महाराश्टरा, बिहार और गुजर इन सब का बहुती कम score है, इन अलग-लग parameters में ऐसा यहाँ पर mention किया जा रहा है, आगे आते हैं next article पर, अगले article में British Academy Book Prize के बारे में बात की जा रही है, तो यह जो lady आपको दिख रही है, इनका नाम है नंदिनी दास, तो खाली में यहाँ पर इन्होंने यह British Academy Book Prize को जीता है, क्योंकि इन्होंने किताब लिखी है, जिसका नाम है Quoting India, यह जो किताब आपको दिख रही है, इस किताब में इन्होंने history लिखी है, specially यहाँ पर कैसे अंग्रेज यहाँ पर इंडिया में आए, अंग्रेज उसे लेकर मुगल तक यहाँ पर जो है, सब कुछ mention किया गया है, म examination के अंदर में डिरेक्ली आपसे इस price के बारे में basic चीज़े पूछी जा सकती है, सबसे पहले यह जो British Academy Book Prize है, इसको इतिहास में कुछ और नाम से भी जानते थे, नाम है Nayef Al Rodan Prize, ठीक है, बाद में इसका नाम change कर दिया गया, इस price को 2013 में establish किया गया था, इस price को establish किया गया ह ठीक है, non-fiction books है, उनको यहाँ पर कहीं ना कहीं यह best work का award दिया जा सके, especially यहाँ पर ऐसी किताबे, जो कि यहाँ पर अराम से लोगों को समझा सके, cultures के बारे में, दुनिया की cultures के बारे में अच्छा interaction दे सके, ठीक है, तो ऐसी किताबे ऐसा work होना चाहिए, जो कि जिसका contribution हो पब्लिक अंडेस्टेंडिंग में, कि बब्लिक जो है, वर्ल्ड कल्चर को अच्छा समझ सके, तो इन सब ऐसी परकार की किताबों को यह जो बुक प्राइज हो दिया जाता है, ब्रिटिश अकेडमी बुक प्राइज दो सो यूके का ही एक, ब्रिटिश अकेडमी विसी के यह यूके की नैशनल अकेडमी है, जो कि यह प्राइज देने का काम करती है, अब इसमें कौन-कौन सी बुक्स को प्राइज दिया जाता है, कई सारी बुक्स हो कि अलगला कैडिगरी से आती है, आर्केलोजी, हिस्ट्री, साइकलोजी, फिलोसफी, लेंग्वेजेस, कल्च इंग्लाइड, मुगल इंडिया, औरिजिंस ऑफ एंपायर, यह बेसिकली पूरा नाम है किताब का, पूछा जाता है किताब के नेम भी आपसे याद रखना है, इस्पेशली फॉदा वन डे एक्जामनेशन, दोस्तों यहां पर जो भी विनर होता है, इस प्राइस का उसको आपको मज़ा आया होगा, इन सभी आर्टिकल्स के अंदर में मज़ा तब आएगा, अगर आपने इन आर्टिकल्स को अच्छे से सुना है, और अब आपके सामने प्रश्ण में रख रहा हूँ, एक एक करके सभी क्वेशन को मैं यहां पर रखने वाला हूँ, आप सभी ने में एक्जामनेशन के लिए क्वेशन की प्राक्टिस भी होगी, तो सवाल यह है कि पहला सवाल है युनेस्को क्रियेटिव सिटीज नेटवर्क को लेकर दो स्टेटमेंट दिये गए हैं, बताना है कौन से स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट बोलता है कि यह जो लि लिट्टाक भी एंग लदाख जुसको जैस्ट्रोनोमिक कैटेगरी के अंदर में रखा गया आपको बता रखना अलगळग कैटियरी होती हिं तो लब टाक में गैस्टरोनमिक एंदर में रखा गया ंटे बता हैं तो बना में मी mild में घ्टेट्मेंट差不多 यहाला स्टेटन बोलता है यह जो प्राइज है यह दिया जाता है नॉन फिक्षन वर्क के लिए इस्पेशली ऐसा वर्क जो की कॉंट्रिब्यूट करता हो पब्लिक अंडेस्टेंडिंग में लोग वर्ल्ड कल्चर को समझ सके हैं दूसरा स्टेटन बोलता है कि यहां पर यह नेक्स क्वेशन पर आएंगे यहां पर स्टेट फूट सेफटी इंडेक्स को लेकर दो स्टेटमेंट दिये गए हैं बताना है कौन से स्टेटमेंट सही है पहला स्टेटन बोलता है कि यह जो इंडेक्स है इसका में मकसद है एक कॉंपेटिटिव और पॉजिटिव चेंज लाना अपने food safety ecosystem में जो खान पान है उसके अंदर एक बढ़िया healthy change करना इंडिया में यह main purposes index का second statement बोलता है कि इस index में consumer empowerment भी एक important parameter है इस index को तयार करने में तो बताओ दोनो statement में से कौन से statement से option number a one only b two only c दोनों से यह यह डी दोनों गलत है ना उगला हाल ही में देखने को मिला है यह क्या है क्या यह मौत है क्या यह गैको है क्या यह फ्रॉक की स्पीश है क्या यह फिश की स्पीश यह तो इसका सही आंसर सभी को नीचे comment section में देना है next question बार आएंगे यहां पर आपसे दोस्तों infuse mission के बारें है जो हमारे star होते हैं जो सितारे होते हैं उनके पूरे life cycle को समझना तो बताओ दोनों स्टेट्मेंट से कौन से स्टेट्मेंट सही option नमबर ए वन ओनली बी टू ओनली सी दोनों सही है या डी दोनों गलत है तो दोस्तों यह थे सारे सारे questions आई होप आप आप लोग स्टेट्मेंट से आंसर को देखने के लिए ठीक है तो इनफ्यूज मिशन को लेकर दो स्टेट्मेंट से बताओ कौन से सही है केवल दूसरा वाला सही है पहला वाला गलत है क्यों यह European Space Agency का नहीं नासा का मिशन है आपको स्टार्टिंग में बता दिया गया था दूसरा बिल्कुल इसका में काम है स्टार्स के लाइफ सैकल को अंडेस्टेंट करना तो बी टू ओनली इस अ करेक्ट आंसर आगे आता है फिर अगले question में आपसे पूछा गया आवाउस मूलतला क्या है हाली में न्यूज में तो एक फिश की स्पीश है जो की रिसेंटली महानदी रिवर में पाई गई है फिर आपसे पूछा गया state food safety index को लेकर बताओ दो statement कौन से सही है दोनों के दोनों सही है अब दोनों statement सही है तो यहाँ पे कुछ बताने वाली बात बचती नहीं है फिर पूछ आपको पाता जैसे मैंने बोला history हो गई फिलोसफी हो गई psychology हो गई इन सभी categories में यह बुख दी अवर्ट दिया जाता है तो इस वज़े से second वाला गलत है one only is the correct answer फिर आप से पूछा या यूनासको creative cities network को लेकर बताओ दो statement है दोनों में से कौन सही है कि यहाँ पर दोस्तों इसमें लिस्ट में उनी cities को रखते हैं जिसका special focus creativity और cultural industries के उपर है ठीक है पहला statement करेक्ट है बड़ दूसरा गलत है क्योंकि यहाँ पर दोस्तों लद्दाक लिखा है लद्दाक को हमने जैस्ट्रोनोमी काटेगरी में रखा है ऐसा नहीं है लद्दाक यहाँ पर किसी भी क नहीं है ठीक है यह अपने ध्यान में रखना है ठीक है तो हमारे कौन कौन से शहर है कोजी कोड गवालियर स्रीनगर जैपूर मुंबई चिन्नाई वारंड़सी और हैदराबाद यही सारे शहर हो जैस्ट्रोनोमी काटेगरी में कर हम बात करेंगे तो हैदराबाद है इंड कर देंड़सी और